नमस्कार दोस्तों, Hindipedia Channel में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। प्रश्नोत्तरी के आज के इस कालांश में हम सभी कक्षा 8वीं के Vasant पाठ से पहली कविता, पहला पाठ ध्वनि लेकर उपस्थित हुए हैं। ध्वनि की प्रश्नोत्तरी को करेंगे, ध्वनि की प्रश्नोत्तरी के प्रश्नों को भी जानेंगे, उसके उत्तरों को भी जानेंगे, जिसके लेखक हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने ध्वनि के माध्यम से हमें क्या सिखाने की कोशिश की है, इस प्रश्नोत्तरी में उन सभी प्रश्नों को हम सीखेंगे। आइए पढ़ते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत अभी नहीं होगा? तो यहाँ प्रश्न है, कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत अभी नहीं होगा? अभी नहीं होगा तो कब होगा, क्यों होगा, क्यों नहीं होगा? आइए उत्तरों में देखते हैं। कवि को ऐसा विश्वास इसलिए है क्योंकि उसके जीवन में अभी नया जोश और उमंग भरा हुआ है। अभी उसके जीवन में क्या भरा हुआ है? नया जोश भरा है, नई उमंग भरी है। वह आज की पीढ़ी को, आज की जनरेशन को, पीढ़ी को आलसपन से उबारना चाहता है। आलसपन से क्या करना चाहता है? उभारना चाहता है, बाहर करना चाहता है। इसलिए वह कहता है कि उसका अंत अभी नहीं होगा, अंत अभी नहीं होगा, तब तक नहीं होगा जब तक कि वह अपने कार्य को समाप्त न कर दे। वह अपने कार्य को, उसका कार्य क्या है? आज की पीढ़ी को उभारना। तो कवि इसलिए कह रहा है कि उसका अंत अभी नहीं होगा। आशा है कि इस प्रश्न के उत्तर को आप अच्छे से समझ पाए होंगे। आइए दूसरे प्रश्न के उत्तर को पढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न पढ़ते हैं, फूलों को अनंत तक विकसित करने के लिए कवि, कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, कवि कौन कौन सा प्रयास करता है? फूलों को अनंत तक विकसित करने के लिए कवि ने कौन कौन से प्रयास किए हैं, इसके बारे में जानते हैं। कवि ने फूलों को अनंत तक विकसित करने के लिए कवि कहता है कि वह फूलों को कलियों से निकालकर, कलियों से, कलियों से निकालकर उन्हें खिला हुआ फूल बना देगा, उन्हें एक खिला हुआ फूल बना देगा। कवि का कहना है कि कवि यह भी कहना चाहता है कि अभी Vasant का मौसम आया हुआ है और वह कलियों को हाथों से स्पर्श कर उन्हें एक खिला हुआ फूल बना देगा तथा वह फूलों के आंखों से आलसपन अर्थात कलियों को जगाकर फूल बनाना, फूलों की आंखों से आलसपन को हटाकर उन्हें चुस्त व फुर्तीला बना देगा, अर्थात उन्हें खिला देगा, फूल बना देगा। इस तरह से कवि ने फूलों को अनंत तक विकसित करने के लिए यह बात कही है। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए क्या करना चाहता है? पुष्पों के माध्यम से आज की जनरेशन के बारे में, आज की पीढ़ी के बारे में बात की जा रही है। आज की पीढ़ी को फूलों के माध्यम से व्यक्त करने का प्रयास किया गया है। तो कभी इन फूलों की तंद्रा और आलस्य को, इन फूलों में, इन पीढ़ियों में, आज की जनरेशन में आई हुई तंद्रा और आलस्य को हटाने के लिए क्या-क्या करना चाहता है? तो यहाँ उत्तर के रूप में इस तरह से आप समझ कर लिखेंगे, अपने शब्दों में लिखेंगे। उत्तर सदैव लिखते समय आपको प्रश्न से ही जुड़ा हुआ लिखना चाहिए, जो सर्वोत्तम उत्तर माना जाता है। तो इस सर्वोत्तम उत्तर को कैसे बनाएंगे? जिसमें प्रश्न को जोड़ना होता है, प्रश्न के उत्तर के माध्यम से ही उत्तर देना होता है। कभी कभी पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए, यहाँ कभी नहीं होगा, कभी होगा। क्या लिखना है आपको? कभी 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 पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए पुष्पों पर हाथ फेर कर उन्हें जगाना चाहता है। हाथ फेर कर उन्हें जगाना चाहता है। वह उनके अंदर जोश और उमंग भरना चाहता है। कभी उन्हें चुस्त, फुर्तीला और जोशदार बनाना चाहता है। इस तरह से कवि उनके तंद्रा और आलस्य को दूर हटाना चाहता है, दूर हटाना चाहता है। तंद्रा और आलस्य को क्या करना चाहता है? दूर हटाना चाहता है। कवि के कहने का तात्पर्य है कि वह नींद में पड़े सभी लोगों को प्रेरित करके उन्हें उत्तेजित करेगा, उन्हें प्रेरित करेगा, उनमें उत्साह भरेगा, उत्तेजित करेगा, उनके आलसपन को दूर करेगा और साथ ही उनमें नए उत्साह का संचार करेगा, नए नए उत्साह भर देगा। इस तरह से कवि तंद्रा और आलस्य को दूर करना चाहता है। इस तरह से कवि आज की पीढ़ी से तंद्रा और आलस्य दूर करना चाहता है। आइए कविता से आगे के प्रश्नों को लेते हैं। पाठ का यह पहला प्रश्न है, कविता से आगे का पहला प्रश्न है, Vasant को ऋतुराज क्यों कहा जाता है? आपस में चर्चा कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर हमें यह चर्चा करने का तात्पर्य है कि इसे समझकर लिखना है।
जब भी यह प्रश्न पूछा जाए परीक्षा में तो आप इसी तरह से जो चर्चा कर रहे हैं, जो आपने समझा है, उसे ही लिखेंगे। तो Vasant को ऋतुराज क्यों कहा जाता है? आपस में चर्चा कीजिए। जैसे हम सभी इस क्लास में बैठे हुए हैं, पढ़ रहे हैं, तो आपस में चर्चा करने से हमें जो पता है एक दूसरे को बताएंगे। इसी तरह से हम जितने बच्चे बैठे हैं सभी एक दूसरे को अपनी अपनी बात बताएंगे Vasant के बारे में, ऋतुराज के बारे में क्यों कहा गया ऋतुराज। तो हमारे पास एक बड़ा कलेक्शन हो जाएगा कि ऋतुराज क्यों कहा गया, बहुत सारे उत्तर हमारे पास होंगे। इस तरह से हम एक सर्वोत्तम उत्तर की पहुंच बना सकेंगे। तो Vasant को ऋतुराज इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह सभी ऋतुओं का राजा है। राजा, मुखिया, ऋतुएं जो होती हैं हमारे इस मौसम में ऋतुएं होती हैं, छह ऋतुएं होती हैं। तो इन ऋतुओं में जो है Vasant ही राजा क्यों कहा गया? यह मौसम बहुत ही सुहावना होता है। एक कारण बना कि यह मौसम बहुत ही सुहावना होता है। यह मौसम सभी को बहुत ही अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है? इस मौसम में सर्दी भी कम हो जाती है, सभी जगह हरियाली ही हरियाली होती है, हरियाली भी होती है। पेड़ों में नए नए पत्ते आने लगते हैं, आम के पेड़ छोटे छोटे बौरों से लद जाते हैं, खेतों में सरसों के पीले फूल ही फूल दिखाई देते हैं। खेतों में पीले सरसों के फूल को देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई सोने की लहर आ रही हो, लहर बार बार आ रही हो। सभी जगह कुहू कुहू आवाज गूंजती है, कोयल कूकने लगती है, मधुर ध्वनि में कूजने लगती है, कोयल कूकने लगती है। ऐसे स्वर को सुनकर सभी मंत्र मुग्ध हो जाते हैं, सबका मंत्र मोह हो जाते हैं, मंत्र मुग्ध हो जाते हैं। और क्या करते हैं, इस समय पंच तत्व अपने प्रकोप को छोड़कर सुहावने रूप में प्रकट होते हैं। पंच तत्व, जिन तत्वों से हमारा शरीर बना है, यह पंच तत्व जो क्षिति जल पावक गगन समीरा, अब पांच तत्व से बना शरीरा। समीरा क्षिति जल पावक गगन समीरा, यह समीर है, गगन है, पावक है, जल है, क्षिति है। पांच तत्वों से यह शरीर निर्मित होता है। पांच तत्वों से जो शरीर बना है यह भी क्या करता है, अपने प्रकोप को छोड़ करके सुहावना हो जाता है। इसके साथ ही इस ऋतु में बहुत सारे त्योहार भी मनाए जाते हैं, जैसे Vasant पंचमी, महाशिवरात्रि, होली आदि। इसी तरह बहुत छोटे अलग-अलग संप्रदायों में, अलग-अलग धर्मों में बहुत सारे त्योहार मनाए जाते हैं। इसी समय बहुत सारे त्योहार मनाने के साथ साथ समाज में चारों तरफ महक, बौरों की महक, एक खुशबू फैल जाती है। पशु पंछी सभी मस्त हो जाते हैं, तभी तो कोयल कूकने लगती है। और उसके बारे में कवि ने लिखा भी है, काली काली कू कू करती, जो है डाली डाली फिरती, कुछ अपने ही धुन में ऐठी, छिपे हरे पत्तों में बैठी, जो पंचम सुर में गाती है वह ही है कोयल कहलाती। इस तरह से कवियों ने बहुत सारी बसंत भी कविताएं लिखी हैं। तो बसंत का मौसम जो होता है बहुत खुशनुमा होता है, इसलिए लेखक ने बसंत को ऋतुराज कहा है। इनमें आप अलग-अलग तथ्यों से, अलग-अलग तरीकों से लिख सकते हैं, अपने शब्दों में उत्तर को लिख सकते हैं। ऐसी कोई बाध्यता नहीं होती कि आप यही शब्द लिखेंगे। आप जिस तरह से बसंत को ऋतुराज बना सकते हैं उस तरह से आप व्यक्त करके लिख सकते हैं। आइए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। कविता से आगे का दूसरा प्रश्न जो है हमारे सामने है, बसंत ऋतु में आने वाले त्योहारों के विषय में जानकारी एकत्र कीजिए। तो हमें पहले जानकारी एकत्र करनी है, बसंत ऋतु में कौन-कौन से त्योहार आते हैं उनके बारे में अपने बड़ों से जानकारी लेनी है या जानकारों से लेनी है या अपने शिक्षक से लेनी है। जो भी लगे कि आपको बता सकता है उससे इसके विषय में आप जानकारी लेंगे। बसंत के बारे में या बसंत ऋतु में आने वाले त्योहारों के बारे में जानकारी एकत्र कीजिए और किसी एक त्योहार पर निबंध लिखिए। तो आप किसी भी एक त्योहार पर निबंध लिख सकते हैं। जैसे यहाँ बसंत ऋतु में आने वाले त्योहार इस प्रकार हैं। पहला तो बसंत पंचमी है, बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। इसी तरह महाशिवरात्रि है, होली है। तो इनमें आप किसी भी त्योहार पर निबंध लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बसंत ऋतु में आने वाले त्योहारों के विषय में होली पर निबंध लिखने की कोशिश हम कर रहे हैं। आप इसी तरह से चाहे बसंत ऋतु पर लिख लें, किसी पर भी लिख सकते हैं जो बसंत ऋतु में त्योहार मनाए जाते हैं। तो आइए होली के बारे में जानते हैं। होली का त्योहार फागुन मास की पूर्णिमा, पूर्णिमा क्या होता है? अब यहाँ प्रश्न बना पूर्णिमा है क्या? जब चांद पूरा गोल दिखाई देता है, पूरी तरह से प्रकाशमय हो जाता है, उसे पूर्णमासी कहते हैं। महीना भी पूर्ण हो जाता है, पूर्णमासी। ठीक है, तो इस तरह से यह पूर्णिमा होती है। यह त्योहार हिंदुओं का त्योहार है। अब किस धर्म के, किस संप्रदाय का है? हिंदू संप्रदाय का है। होली का रंगों का त्योहार है। होली रंगों का त्योहार है। होली त्योहार जो है यह रंगों का है। यह बहुत ही प्रसिद्ध त्योहार है। इस दिन लोग नए नए कपड़े पहनते हैं। पहली विशेषता होली की क्या है कि लोग नए कपड़े पहनते हैं, एक दूसरे से प्रेम से रंग लगाकर होली खेलते हैं।
हाँ, कीचड़ भी लगाते हैं, कनाई भी लगाते हैं, रंग खेलते हैं, बहुत सारे हाँ गुब्बारे भी, पानी भरे गुब्बारे भी मारते हैं। तो अलग-अलग संप्रदायों में, समाज में अलग-अलग तरीके से इसका जो है भरपूर आनंद लेते हैं। तो दूसरे से प्रेम रंग लगाकर होली खेलते हैं, बहुत सारे पकवान खाते हैं, बनाते हैं, जिसे बच्चे देखकर बहुत ही खुश होते हैं। शीत ऋतु को, शीत ऋतु को विदा भी करते हैं। ग्रीष्म ऋतु के आने का आगमन मनाया जाता है। संस्कृत में इस त्योहार को मदनोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। अब एक नया नाम आप जान गए होंगे, होली को मदनोत्सव भी कहते हैं। मदनोत्सव, मदन किसको कहा गया है? मदन श्री कृष्ण को कहा गया है। श्री कृष्ण का उत्सव मदनोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन लोग अपने छोटे बच्चों के लिए पिचकारी भी खरीदते हैं। अपने छोटे बच्चों के लिए महंगी से महंगी पिचकारी खरीदते हैं। वह पिचकारी मार्केट में उपलब्ध भी होती है, जहां जाकर आसानी से खरीद लेते हैं। इसी दिन भगवान विष्णु के परम भक्त प्रहलाद को अग्नि में जलाने के प्रयास में उसकी बुआ खुद ही उस अग्नि में जल गई थी। बुआ कौन? होली, होलिका, जिसका नाम था होलिका। इसी घटना को याद करते हुए होलिका जलाई जाती है। दूसरे दिन फाग खेला जाता है। और क्या किया जाता है? इस त्योहार को सभी मनाते हैं, जैसे छोटे बड़े अमीर गरीब सभी, मीन्स सभी संप्रदाय, सभी वर्ग के लोग इसे मनाते हैं। इस दिन सभी अपने भेदभाव को मिटाकर होली का आनंद लेते हैं। सभी एक दूसरे पर रंग फेंकते हैं, गुलाल लगाते हैं और गले मिलते हैं। चारों तरफ आनंद, मस्ती और जोश ही होता है। सभी लोग ढोलक पर नाचते हैं, थिरकते हैं और कूदते हैं। इस दिन शत्रु को भूलकर उसके साथ भी होली खेलकर उसे गले लगाते हैं। परंतु कुछ ऐसे भी बुरे लोग होते हैं जो इस त्योहार की पवित्र पवित्रता को नष्ट कर देते हैं। इस त्योहार की पवित्रता को क्या करते हैं? नष्ट कर देते हैं। हम सभी का कर्तव्य है कि होली का त्योहार उसके आदर्श तथा कर्तव्य के साथ मनाना चाहिए। सभी प्रकार के वैर भाव घृणा को जलाकर एक दूसरे पर गुलाल लगाकर प्रेम प्रकट करना चाहिए। प्रेम की शक्ति को बढ़ाना चाहिए, आपस में मिलकर रहना चाहिए। इस त्योहार को बड़े गुब्बारे के साथ भी मनाते हैं।
बड़े गुब्बारे के साथ। बच्चे जो है गुब्बारे के साथ वही पानी भरकर खेलते हैं। इस तरह से गुब्बारे में पानी भरना, दूसरों पर मारना उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है। सभी को अच्छा लगता है, बच्चों को भी अच्छा लगता है, हम सबको भी अच्छा लगता है। इस तरह से होली पर एक पंक्ति भी यहाँ लिख सकते हैं अंत में, होली आई होली आई, हम बच्चों को खूब सुहाई, हम बच्चों को खूब सुहाई, अर्थात मस्ती में खूब हम लोग नाचे गाए खेले और खाए, घर के मिष्ठान खूब खाए। इस तरह से यह प्रश्न समाप्त हुआ। तीसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। कविता से आगे का तीसरा प्रश्न जो अभी हम पहुंचे हैं, ऋतु परिवर्तन का जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। इस कथन की पुष्टि आप किन किन बातों से कर सकते हैं? इस कथन की पुष्टि जो है आप किन किन बातों से कर सकते हैं? ऋतु परिवर्तन का हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। देखिए, उत्तर जो शुरू किया गया प्रश्न को जोड़कर शुरू किया गया। इसी तरह से उत्तम उत्तर वही माना जाता है जो प्रश्न को जोड़कर किया जाता है। गर्मी के मौसम में लोग लू से बचकर रहते हैं। दोपहर में लोग घर से कब निकलते हैं तथा कब निकलते हैं? कम निकलते हैं। दोपहर में लोग घर से कम निकलते हैं, कब नहीं, कम निकलते हैं। क्या लिखना होगा बच्चों? कम, कम निकलते हैं। लिखेंगे आप लोग कम, कम निकलते हैं। तो इस तरह से दोपहर में लोग घर से कम निकलते हैं तथा ज्यादा से ज्यादा ठंडा पानी पीते हैं। जिस प्रकार, जिस प्रकार हम ठंड में ठंडी चीजों से बचते हैं, ठीक उसी प्रकार गर्मी में गर्म चीजों से बचते हैं। मौसम के अनुसार ही हमारे क्रियाकलापों में बदलाव आता है। इस तरह से बच्चों एक शब्द यहाँ सही कर लेंगे, कम लिखना है, लोग घरों से कम निकलते हैं। तो इस तरह से अनुमान कल्पना का पहला प्रश्न सामने है। अनुमान कल्पना का पहला प्रश्न जो देखेंगे हम लोग, कविता की निम्नलिखित पंक्तियां पढ़कर बताइए कि इनमें किस ऋतु का वर्णन है। तो चलिए पंक्ति पढ़ लेते हैं। आपकी पुस्तक Vasant पुस्तक में दिया गया है, आप ध्यान से पढ़ें। फूटे हैं आमों में बौर, भौर बन बन टूटे हैं, होली मची ठौर ठौर सभी बंधन छूटे हैं। होली मची ठौर ठौर सभी बंधन छूटे हैं। इस तरह से इसको देखें, भौर बन बन टूटे हैं, होली मची ठौर ठौर सभी बंधन छूटे हैं। तो उत्तर इस तरह से लिखेंगे, इस कविता में Vasant ऋतु का आगमन किया गया है। यहाँ पर आम के बौर तथा होली के त्योहार का वर्णन किया गया है। यह कविता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा लिखी गई है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने इस कविता को लिखा है। इसी तरह दूसरे प्रश्न की तरफ चलते अनुमान कल्पना से कि स्वप्न भरे कोमल कोमल हाथों को अलसाई कलियों पर फेरते हुए कवि कलियों को फेरते हुए कवि कलियों को प्रभात के आने का संदेश देता है। कवि क्या देता है? कलियों को प्रभात के आने का संदेश देता है, उन्हें जगाना चाहता है और खुशी खुशी अपने जीवन के अमृत से उन्हें सींच कर हरा भरा करना चाहता है। फूलों पौधों के लिए आप क्या क्या करना चाहोगे? फूलों और पौधों के लिए आप क्या क्या करना चाहोगे? तो यह अपने तरीके से आपको करना है कि आप जो करना चाहेंगे इस, इस उत्तर में आप वही चीज लिखेंगे। हम फूलों पौधों के लिए निम्नलिखित चीजें करेंगे। क्या क्या करेंगे? अधिक से अधिक मात्रा में पेड़ लगाएंगे, समय समय पर उन्हें पानी, खाद आदि देंगे, उनकी देखभाल करेंगे, उन्हें नुकसान पहुंचाने वाले जानवर और अन्य चीजों से बचाएंगे। इस तरह से हम प्रयास करेंगे। अनुमान और कल्पना का यह तीसरा प्रश्न है। कवि अपनी कविता में एक कल्पनाशील कार्य की बात कर रहा है। अनुमान कीजिए और लिखिए कि उसके बारे में बताए गए अन्य किन किन संदर्भों से संबंध जुड़ सकता है। उसके बताए कार्यों का अन्य किन किन संदर्भों से संबंध जुड़ सकता है। जैसे नन्हे मुन्ने बालक को माँ जगा रही हो, नन्हे मुन्ने बालक को माँ जगा रही हो। तो आइए देखते हैं उत्तर। माली उपवन में उलझी लताओं को सही जगह पर फैला रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे माँ अपने नन्हे मुन्ने बालक को जगा रही। छोटा बच्चा उपवन में उड़ती रंग बिरंगी चिड़िया को पकड़ने का प्रयास कर रहा है। मैं फूलों पर पड़ी ओस की बूंदों को निहार कर मंत्रमुग्ध हो रहा हूँ। पार्क में बच्चों को घास नष्ट करने तथा फूलों को तोड़ने से मना कर रहे हैं और साथ ही गिरे हुए पौधों को सहारा देकर उन्हें खड़ा कर रहे हैं। इसी तरह से अपने मन से और भी लिख सकते हैं। किसान अपनी तैयार होती फसलों को बड़े आनंद भाव से देखता है। किसान अपने गेहूं की या धान की या और भी फसलों को देखकर जिनमें फूल लग रहे हैं, कलियां लग रही हैं, बड़ा मंत्रमुग्ध होता है। उसके आनंद, हृदय आनंद से भर जाता है कि अब हमारी फसल तैयार हो रही है। इस तरह से भाषा की बात का पहला प्रश्न देखते हैं। हरे हरे पुष्प पुष्प में एक शब्द, एक सब एक ही अर्थ में पुनरावृत्ति हुई, एक शब्द की एक ही अर्थ में पुनरावृत्ति हुई है। कविता के हरे हरे, यहाँ सब नहीं होगा, शब्द लिखना होगा। ये शब्द है, क्या लिखना होगा? शब्द। यहाँ आप शब्द लिखेंगे, आप सभी यहाँ क्या लिखेंगे? शब्द लिखेंगे। इस तरह से क्या लिखना होगा? शब्द लिखना होगा। आपको क्या लिखना होगा? शब्द।
कहाँ पर लिखना होगा? यहाँ पर। इस तरह से शब्द लिखेंगे। आइए और आगे चलते हैं। तो हरे हरे शब्द युग्म पत्तों के लिए विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। यहाँ पात शब्द बहुवचन में प्रयुक्त है। ऐसा प्रयोग भी होता है जब कर्ता या विशेष एक वचन में हो और कर्म या क्रिया विशेषण बहुवचन में। जैसे वह लंबी चौड़ी बातें करने लगा। कविता में एक ही शब्द का एक से अधिक अर्थों में प्रयोग होता है। जैसे एक पंक्ति है, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है, जो तीन बार खाती थी वह तीन बेर खाने लगी है। एक शब्द बेर का दो अर्थों में प्रयोग करने से वाक्य में चमत्कार आ गया है। इसे यमक अलंकार कहा जाता है। तो बच्चों, यहाँ यमक अलंकार के बारे में बात की जा रही है, जिसमें किसी कथन में एक शब्द एक से अधिक बार आए और उसके अलग अलग अर्थ हों तो वहां पर यमक, यमक युग्म, युग्म जोड़ा, शब्द युग्म होते हैं, जोड़े में आते हैं और उनके अलग अलग अर्थ होते हैं। तो युग्म, तो कभी-कभी उच्चारण की समानता से शब्दों की पुनरावृत्ति का आभास होता है, जबकि दोनों दो प्रकार के शब्द होते हैं। जैसे मन का मन का, ऐसे शब्दों को एकत्र कीजिए जिनमें एक ही शब्द की पुनरावृत्ति हो। ऐसे प्रयोगों को ध्यान से देखिए और निम्नलिखित पुनरावृत्ति वाले शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे बातों बातों में, रह रहकर, लाल लाल, सुबह सुबह, रातों रात, घड़ी घड़ी। इस तरह से इन शब्दों को आप जो पुस्तक में आए हुए शब्द हैं इनको अलग करके लिखेंगे। जैसे बातों बातों में, बातों बातों में हम दोनों ने रास्ता पार कर लिया, रह रहकर मुझे, रह रहकर प्रयोग करेंगे, मुझे रह रहकर अपनी स्वर्गवासी नानी की याद आती है, रह रहकर बारिश हो रही है, रह रहकर बारिश हो रही है, रह रहकर मुझे फीवर आ रहा है। इस तरह से कुछ भी आप प्रयोग कर सकते हैं। लाल लाल मुस्कान के पास लाल लाल फूल हैं। सुबह सुबह ठंडी में सुबह सुबह सभी को उठने में आलस आता है। रातों रात चोर रातों रात घर का सामान लेकर छू हो गए, छू मंतर हो गए, निकल पड़े। घड़ी घड़ी तुम घड़ी घड़ी बाहर क्यों देख रहे हो। इसी तरह से दूसरे प्रश्न की बात करें जो केवल पढ़ने के लिए है, इसे पढ़कर समझेंगे और इसके बारे में जानेंगे। कोमल गात मृदुल व हरे हरे यह पात विशेषण, जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेष कहते हैं। ऊपर दिए गए वाक्यांशों में गात, बसंत और पात शब्द विशेष है, क्योंकि इनकी विशेषता विशेषण क्रमशः कोमल, मृदुल और हरे हैं, हरे शब्द हैं।
इसी तरह Hindi विशेषण के सामान्यतः चार प्रकार माने गए हैं: गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। इन चार प्रकारों को आप अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे। आइए कुछ करने को, कुछ करने को जो प्रश्न है आपके पाठ एक में उसको हल करते हैं। Vasant पर अनेक सुंदर कविताएं हैं, कुछ कविताओं का संकलन तैयार कीजिए, अर्थात कुछ कविताओं को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो पहली कविता जो यहाँ हमने ली है, लो आ गया Vasant, पतझड़ को नवजीवन मिला, प्रकृति के मुरझाए अधरों पर मुस्कानों का फूल खिला। इस तरह से अब तो पेड़ों पर बौरे लगेंगे, सरसों के पीले फूल खिलेंगे, डालों पर बोलेंगे कोयल, पंछियों का कलरव होगा, मंद मंद सी बयार मन में सबके रस्सा घोलेंगी, मन में जो राग छुपे जाने कितने अनुराग छुपे, अधरों पर लाकर सबके मन को अपना कर लेंगी। इस तरह से दूसरी कविता का जो यहाँ है कोयल कविता से लिया है, जिसके लेखक अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं। यह कोयल कविता वही है जो आपको अभी मैंने सुनाया था। काली काली कूं कूं करती जो है डाली डाली फिरती, कुछ अपनी ही धुन में ऐठी छिपे हरे पत्तों में बैठी, जो पंचम सुर में गाती है वही है कोयल कहलाती। जब जाड़ा कम हो जाता है सूरज थोड़ा गर्माता है, तब होता है समय निराला, जी को बहुत लुभाने वाला। हरे पेड़ सब हो जाते हैं, नए नए पत्ते पाते हैं, कितने ही फलों फलियों से नई नई कोमल कलियों से भली भांति वे लग जाते हैं, बड़े मनोहर दिखलाते हैं। इस तरह से इस कविता को भी आप संकलित करके लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में इस पाठ के सारांश, पाठसार, भावार्थ लेकर उपस्थित होंगे। धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, दोस्तों में शेयर करें, ताकि हमारे हर वीडियो के अपडेट जल्दी से जल्दी आप सभी को मिल सके। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।